हे गाइस, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube channel gardening paradise पर और आशा करता हूं आप सभी अच्छे से होंगे। October आ गया है और इस महीने में आप बहुत सी सब्जियों को उगा सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करते हैं उन सभी सब्जियों की जिन्हें आप October के इस महीने में उगा सकते हैं। इससे पहले कि हम विशिष्ट सब्जियों पर चर्चा करें, आइए इस बारे में थोड़ी बात करें कि October बागवानी के लिए एक अच्छा समय क्यों है, क्योंकि थोड़ा ठंडा तापमान सब्जियों को पनपने के लिए उत्तम परिस्थितियाँ बनाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाद जो बेल का आइकन आता है उसे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे हर आने वाले Video का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो हमारी सूची में पहली सब्जी है चुकंदर। October चुकंदर के बीज बोने के लिए एक उत्कृष्ट समय है। ये लाल रंग के रत्न आपके व्यंजनों में भरपूर स्वाद और पोषण का तड़का लगाएंगे। October बैगन के बीज बोए जाने या पहले से तैयार इनकी छोटी पौध को ट्रांसप्लांट करने का समय है। इस समय आप सामान्यतः मिलने वाले बैंगनी रंग के बैगन के साथ-साथ सफ़ेद या हरे रंग के बैगन भी उगा सकते हैं। हमारी सूची में अगला है शक्तिशाली ब्रोकली। October ब्रोकली के बीज बोने या रोपाई के लिए आदर्श समय है। ठंडे मौसम के प्रति अपने प्रेम के कारण ब्रोकली आपको आने वाले महीनों में उन सुंदर हरे फूलों से पुरस्कृत करेगी। कुरकुरी, पोषक और स्वादिष्ट पत्तों के लिए October में पत्ता गोभी के बीज बोएं, जिसका आनंद विभिन्न व्यंजनों में लिया जा सकता है। आप लाल या पर्पल कलर की पत्ता गोभी भी उगा सकते हैं। गाजर के बीज बोने का उपयुक्त समय October है। ठंडी मिट्टी की स्थितियां गाजर को वो मीठा स्वाद विकसित करने में मदद करती हैं जो हम सभी को पसंद है। गाजर भी बहुत तरह के रंगों में आती है, जैसे लाल, पीली, काली, संतरी आदि। फूल गोभी ठंडे मौसम की एक और पसंदीदा सब्जी है। स्वादिष्ट फसल के लिए October में फूल गोभी के बीज बोएं या रोपाई करें। फूल गोभी भी आप कई तरह के रंगों की लगा सकते हैं, जैसे सफ़ेद, पीली या पर्पल या हरी रंग की। October में धनिए के बीज बोए जाने के लिए सही समय है। अभी इनके बीज लगाकर आप आने वाले समय में ताज़ी और सुगंधित पत्तियों का आनंद ले सकते हैं। मेथी एक पौष्टिक साग वाली सब्जी है जो ठंडे मौसम में अच्छे से पनपती है। अगर आप भी ऐसी सब्जी उगाना चाह रहे हैं जो बहुत तेज़ी से बढ़े और जिसकी फसल आप जल्दी ले सकें तो मूली को उगाने का विचार करें। मूली के बीज बोने के लिए October उत्कृष्ट समय है। वे जल्दी परिपक्व हो जाते हैं, जिससे आपके सलाद में रंग और स्वाद बढ़ जाता है।
अगला नंबर पोषक तत्वों से भरपूर पालक का है। ये पत्तेदार साग ठंड के मौसम में पनपता है और आप पूरे मौसम में लगातार फसल के लिए October में अपने पालक के बीज बोना शुरू कर सकते हैं। हमारी लिस्ट में अंतिम लेकिन सबसे महत्वपूर्ण टमाटर है। रसदार टमाटर किसे पसंद नहीं होंगे? सो टमाटर के बीज बोने के लिए October बिल्कुल उपयुक्त समय है। अभी इनके बीज बोकर आने वाले सीज़न में आप घरेलू टमाटरों का भरपूर आनंद ले सकते हैं। तो इस तरह आपके पास October में बोने के लिए सब्जियों की एक पूरी लिस्ट तैयार हो जाती है। I hope आपको ये मेरा Video ज़रूर पसंद आया होगा। प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से आप कर सकते हैं। कोई भी कमेंट हो आपका तो प्लीज़ उसको लिखिए। Thanks for watching, happy gardening.